Om Puri का जन्म 18 अक्टूबर 1950 को अंबाला, हरियाणा में हुआ था। उनके पिता रेलवे और भारतीय सेना में काम करते थे और पुरी के बचपन के दौरान परिवार को वित्तीय कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। उन्होंने नई दिल्ली में राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय में पढ़ाई की और बाद में पुणे में भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान से स्नातक की उपाधि प्राप्त की। ओम पुरी को अपने शुरुआती करियर में महत्वपूर्ण चुनौतियों का सामना करना पड़ा। उनका अपरंपरागत लुक और कच्ची अभिनय शैली शुरू में मुख्यधारा के bollywood उद्योग में बाधाएं थीं, जो अक्सर अधिक ग्लैमरस अभिनेताओं का पक्ष लेते थे। इसके बावजूद पुरी ने अपनी कला के प्रति समर्पण और एक अभिनेता के रूप में अपनी बहुमुखी प्रतिभा के माध्यम से अपने लिए एक जगह बनाई। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत 1976 में मराठी फिल्म घासीराम कोटवाल से की, जो विजय तेंदुलकर के एक नाटक पर आधारित थी। उन्हें सफलता गोविंद निहलानी द्वारा निर्देशित फिल्म आक्रोश से मिली, जिसमें उन्होंने एक आदिवासी व्यक्ति की भूमिका निभाई जिस पर हत्या का झूठा आरोप लगाया गया था। इस भूमिका ने उन्हें आलोचकों की प्रशंसा दिलाई और उन्हें एक शक्तिशाली अभिनेता के रूप में स्थापित किया। ओम पुरी का करियर चार दशकों तक फैला रहा। इस दौरान उन्होंने हिंदी, अंग्रेजी, पंजाबी और कन्नड़ सहित विभिन्न भाषाओं में 300 से अधिक फिल्मों में अभिनय किया। उनकी कुछ सबसे उल्लेखनीय फिल्मों में शामिल हैं अर्ध सत्य, एक पुलिस अधिकारी के भ्रष्टाचार से संघर्ष और उसकी अपनी नैतिक दुविधाओं के बारे में एक कठिन नाटक है। जाने भी दो यारो, एक कल्ट कॉमेडी फिल्म जिसमें पुरी ने एक भ्रष्ट बिल्डर की भूमिका निभाई। फिल्म तमस, जो गोविंद निहलानी द्वारा निर्देशित भारत के विभाजन पर आधारित एक television film. My son the fanatic, जो एक ब्रिटिश ड्रामा फिल्म जिसमें उन्होंने एक टैक्सी ड्राइवर की भूमिका निभाई, जिसका बेटा इस्लामी कट्टरपंथी बन जाता है। ईस्ट इज ईस्ट, इंग्लैंड में एक पाकिस्तानी आप्रवासी परिवार के बारे में एक British comedy drama. Om Puri ने कई अंतर्राष्ट्रीय फिल्मों में भी काम किया, जिनमें Gandhi, city of joy, the ghost and the darkness और द हंड्रेड फुट जर्नी शामिल हैं। ओम पुरी ने उन्नीस सौ इक्यानवे में सीमा कपूर से शादी की, लेकिन यह शादी अल्पकालिक रही। बाद में उन्होंने उन्नीस सौ तिरानवे में पत्रकार नंदिता पुरी से शादी की। दंपति का ईशान नाम का एक बेटा था। हालांकि उनकी शादी में कठिनाइयों का सामना करना पड़ा और अंततः वे अलग हो गए।
Om Puri को सिनेमा में उनके योगदान के लिए कई पुरस्कार मिले, जिनमें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार और फिल्म फेयर लाइफटाइम अचीवमेंट पुरस्कार शामिल हैं। उन्हें 1990 में भारत के चौथे सबसे बड़े नागरिक पुरस्कार पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था। 6 जनवरी 2017 को छियासठ साल की उम्र में दिल का दौरा पड़ने से om puri का निधन हो गया। उनकी मृत्यु फिल्म उद्योग के लिए एक महत्वपूर्ण क्षति थी और उन्हें भारतीय और अंतर्राष्ट्रीय सिनेमा में उनके उल्लेखनीय योगदान के लिए याद किया जाता था। om puri की विरासत की विशेषता उनके पात्रों में प्रामाणिकता और गहराई लाने की उनकी क्षमता है, जो उन्हें भारतीय सिनेमा में सबसे सम्मानित अभिनेताओं में से एक बनाती है। वह सामाजिक रूप से प्रासंगिक फिल्मों के प्रति अपनी प्रतिबद्धता और मुख्यधारा और समानांतर सिनेमा के बीच सहजता से स्विच करने की क्षमता के लिए जाने जाते थे। उनका काम दुनिया भर के महत्वाकांक्षी अभिनेताओं और फिल्म निर्माताओं को प्रेरित करता रहता है। और भी फिल्म कलाकार के जीवन के बारे में जानने के लिए हमारे वीडियो देखें और हमारे चैनल HISTORICAL BHARAT को सब्सक्राइब और share करें और हमें सपोर्ट करें।